श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। आज का वीडियो उस समस्या पर है जिससे निन्यानवे प्रतिशत भारत और निन्यानवे से भी ज़्यादा प्रतिशत विश्व परेशान है, और वो है ध्यान। ध्यान का मतलब मेडिटेशन नहीं कि बैठ करके ओमकार का नाद सुन रहे हैं और फूलों की बगिया में समुंदर के किनारे घूम रहे हैं, नौका विहार कर रहे हैं, वो नहीं। ध्यान का मतलब हम जो भी कर रहे हैं उसमें हमारा मन एकाग्रचित्त है, और एकाग्रचित्त जब आपका मन नहीं होता है उसका कारण होता है कि कोई ना कोई शक्ति या कोई ऐसा दैविक प्रभाव है जिसके चलते आपको रोका जा रहा है। एक कथा मैं हमेशा सुनाता हूँ, संक्षिप्त में अभी बता रहा हूँ कि एक लकड़हारा ना बड़ा परेशान रहता था। वो सुबह उठता था, जंगल जाता था, सोचते हुए कि पता नहीं लकड़ी काट पाऊंगा कि नहीं, मिल पाएगा कि नहीं लकड़ी, मौसम कैसा रहेगा। लकड़ी मिल जाती थी तो लकड़ी काटता रहता था, सोचता था पता नहीं बिकेगा कि नहीं। जब बेचने जाता था फिर सोचता था पता नहीं कल लकड़ी मिलेगी कि नहीं। तो दिन भर जो है वो लकड़ी के बारे में सोचता रहता था। आजकल बहुत ज्ञानी ऐसा बताते हैं कि जो काम आप करते हैं दिन भर उसमें डूबे रहिए। लेकिन क्या था कि उस लकड़हारे को कभी भी जो है ना जीवन में खुशी नसीब नहीं हो रहा था, वो कभी भी अपने व्यापार में आगे बढ़ नहीं रहा था। तो एक दिन उसने किसी नाथ जी को देख लिया, कोने में बैठ के आनंद ले रहे थे। तो इनको इसको बड़ा विचलित देख करके बुलाया और बोला कि भाई क्या बात है, तुम इतने विचलित क्यों हो? तो बोला देखो मैं सुबह से रात तक लकड़ी काटने के बारे में सोचता हूँ, लकड़ी काटता हूँ, बेचता हूँ, लेकिन उन्नति नहीं है जीवन में। तो उसने कुछ मंत्र दिया नाथ जी ने, और उसके बाद उसका व्यापार बहुत फलीभूत हो गया। एक मित्र ने पूछा कि भाई पहले भी तुम लकड़ी काटते थे, अब भी अब भी लकड़ी काटते हो, अब कैसे तुम्हारे व्यापार में उन्नति होगी, पहले हो नहीं रही थी। तो बोला मुझे नाथ जी ने मंत्र दिया था। क्या मंत्र दिया था? तो मंत्र ये दिया था कि जब लकड़ी काटो तब ही लकड़ी काटो, दिन भर लकड़ी मत काटो, दिमाग में है ना, शरीर से ऐसे नहीं करते, बस जब आप काम कर रहे हो तभी उस काम पर ध्यान दिया करो। तो वही चीज़ होता है ध्यान का। जो विद्यार्थी हैं जो पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, जो व्यापारी हैं जो व्यापार नहीं कर पा रहे हैं, जो कहीं नौकरी पेशा है वो नौकरी नहीं कर पा रहे हैं, वो नौकरी में अपना बैठ के कोडिंग कर रहे हैं और घर में सब्जी आज पहुंचेगी कि नहीं उसकी अगर आपको चिंता हो रही है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ध्यान जो है वो आपका भटक रहा है। और ध्यान को वापस जगह पर लाने का तरीका है कुछ मंत्र, ठीक है।
पहला मंत्र, मैं पांच मंत्र आज आप लोगों को दूंगा, ठीक। जो पहला मंत्र, और किसी का विधान बहुत मुश्किल नहीं बताऊंगा, ऐसा ही बताऊंगा कि जो कर्मयोगी लोग हैं, ठीक है, एक तो कर्मयोगी होते हैं, एक धर्मयोगी होते हैं। जैसे हम लोग धर्मयोगी हैं, धर्म का के लिए ही चलते हैं, लेकिन माया की दुनिया को चलने के लिए क्या है, कर्मयोगी लोगों की भी आवश्यकता होती है। तो कर्मयोगी लोग कर पाए ऐसी साधना और ऐसे मंत्र मैं आपको बताऊंगा। पहला जो मंत्र है, इसको हाथ में चुल्लू में पानी ले लेते हैं, जो आप कुल्ला करते हैं ना सुबह में, ठीक है, तो जो हथेली में पानी लेते हैं वैसे हाथ में पानी ले लेना है और इस मंत्र को सात बार पढ़ना है। और चुल्लू से ही, मतलब जो हथेली का निचला भाग है जिसको ब्रह्मस्थान कहते हैं, उससे जल को ग्रहण कर लेना है। मंत्र क्या है? पहला मंत्र है ओम नमो भगवती महाविद्ये चक्रेश्वरी एही एही शीघ्रम द्वाम तिष्ठहु तिष्ठहु ओम ह्रीं सहस्त्रवदने कुमार शिखंडवाहने शुक्ले शुक्ल गात्रे ह्रीं सत्यवादिनी नमः। ओम नमो भगवती महाविद्ये चक्रेश्वरी एही एही शीघ्रम द्वाम तिष्ठहु तिष्ठहु ओम ह्रीं सहस्त्रवदने कुमार शिखंडवाहने शुक्ले शुक्ल गात्रे ह्रीं सत्यवादिनी नमः। ठीक है। दूसरा जो मंत्र है, किसी भी सूर्य ग्रहण के दिन बस इसका 108 बार जाप करना है और रोज सुबह प्रातः उठकर एक बार मंत्र का जाप करना है। मंत्र क्या है? ओम नमो ओम ह्रीं श्रीं क्लीं वद वद वाद वादनी बुद्धि वर्धनी ह्रीं नमः। क्या है मंत्र? ओम नमो ओम ह्रीं श्रीं क्लीं वद वद वाद वादनी बुद्धि वर्धनी ह्रीं नमः। ठीक है। तो ये दो मंत्र जो है, ये सुबह जब आप काम करने के लिए जाते हैं, जब सुबह स्वच्छ हो जाते हैं, उस समय इस मंत्र को करना है। ठीक है। अब थोड़ा सा टेक्निकल मंत्र पे चले जाते हैं। ठीक। तो ये जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ, इस मंत्र को किसी भी रविवार से शुरू करके 21 दिन तक करना है। 21 दिन तक जब आप करेंगे तो ये ऐसे लोग करें जिनको बुद्धि की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, जैसे कौन, जो लेखक हैं, जो पत्रकार हैं, जो लॉयर हैं, है ना, जो विद्यार्थी हैं। तो किसी भी रविवार को शुरू करके 21 दिन तक इस मंत्र को 108 बार जाप करेंगे। ठीक है। एक वक्त का भोजन करेंगे और ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, तो ये मंत्र तब चलने लगता है। जब चलने लगता है तो दिन में 7 बार इसका जाप करेंगे। क्या है मंत्र?
ओम नमो भगवती सरस्वती परमेश्वरी वाक वादिनी मम विद्याम देहि भगवती हंस वाहिनी समरूढ़ा बुद्धिम देहि देहि प्रज्ञां देहि देहि विद्याम देहि देहि परमेश्वरी सरस्वती स्वाहा। ओम नमो भगवती सरस्वती परमेश्वरी वाक वादिनी मम विद्याम देहि भगवती हंसवाहिनी समरूढ़ा बुद्धिम देहि देहि प्रज्ञां देहि देहि विद्याम देहि देहि परमेश्वरी सरस्वती स्वाहा। ठीक है, तो ये मंत्र जो विद्यार्थी हैं, है ना, और जिनको बुद्धि का बहुत ज़्यादा उपयोग है, जिन लोगों को रेगुलर पठन पाठन करना होता है, वो करें। ठीक, एक और मंत्र है, इस मंत्र को क्या करना है कि दिन भर पढ़ते रहना है, जब मौका मिले तो एक बार पढ़ लिया, दो बार पढ़ लिया। क्या मंत्र, बहुत आराम से इस मंत्र को आप पढ़ सकते हैं। सात अक्षर का मंत्र है, ओम ह्रीं श्रीं कीर्तिमुख मंदिरे स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं कीर्तिमुख मंदिरे स्वाहा। इसको बस बोलते रहने से जो आपका बौद्धिक विकास है वो होने लगता है। ओम ह्रीं श्रीं कीर्तिमुख मंदिरे स्वाहा। ये बस अपना ऐसे घूमते फिरते भी ओम ह्रीं श्रीं कीर्तिमुख मंदिरे स्वाहा बोलते रहिएगा तो बुद्धि का विकास होता है, सोचने समझने की जो शक्ति है वो आपकी बढ़ते रहती है। ठीक है, और अब आज का आखिरी मंत्र, ये थोड़ा सा टेक्निकल है, इसको दो महीने तक जाप करना होगा, ठीक है, ठीक है। और रोज जो है, हालांकि दो महीने तक इसको इसका जाप होता है, लेकिन मात्र 21 बार जो है इसका जाप करना होता है। ठीक, क्या मंत्र है? ओम ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः स्वाहा। ठीक है, इस मंत्र का दो महीने तक 21 बार दिन भर में जाप करेंगे, मतलब सुबह मुख्य रूप से जाप करना है, ठीक है, 21 बार। उसके दूसरा पहर हुआ तो 21 बार, तीसरा प्रहर 21 बार, चौथा प्रहर में 21 बार। ऐसा आपको दो महीने तक करना है। दो महीने करने से ये सिद्ध हो जाएगा। उस सुबह उठेंगे, सात बार इस मंत्र का जाप करेंगे और दिन भर जो है बुद्धि सजीव और सचेत रहेगी। इसमें से कोई भी जो मंत्र है, जब भी आपको लगे कि आप अपना फ्रीक्वेंसी खो रहे हैं, आपको डिस्ट्रैक्शन हो रहा है जीवन में, तो कुछ नहीं करना है। किसी जो भी मंत्र एक पकड़ लिए इन पांच मंत्रों में, उन मंत्रों से का सात बार या इक्कीस बार जाप कर लेंगे, आप वापस ट्रैक पर आ जाएंगे। ठीक है, तंत्र हमें बहुत कुछ देता है, हमारे जीवन को, हमारे शरीर को, हमारे दिमाग को। तंत्र और बाकी विज्ञानों में यही अंतर है कि इसमें शरीर और मंत्र दोनों को, जैसे योग में आप शरीर को साध सकते हैं, ध्यान में आप मन को साध सकते हैं, लेकिन तंत्र में आप मन और शरीर दोनों को साध लेते हैं। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि इस वीडियो से बहुत लोगों को लाभ होगा। जिनको बे, बेसिक साधना सीखना है, पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं।
यज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादियोगिवृन्दवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे।
नंबर है nine four three one one eight eight five eight five. इसमें साधना का जो शुरुआती आयाम है वो हम आपको सिखाते हैं, जैसे यंत्र बनाना, मंत्र बोलना, हवन करना। जिनको मेरा लेख पढ़ना है या आगामी कार्यक्रम जानना है वो W W W dot Aghor Tantra Rahasya पर जाइए। डायरेक्ट बात करने के लिए व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लीजिए या call me for app download कीजिए, उसमें रुद्रनाथ एट सी एम फोर आप सर्च करेंगे तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा।
भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे।
आज के लिए इतना ही। माँ सरस्वती आप लोगों पर अखंड कृपा बरसाए, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश, अलख आदेश।